Delight IAS पर आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं, है ना। जीवन में बुरे दौर का आना बहुत ही सामान्य सी बात है, है ना। जैसे दिन और रात होते हैं, वैसे व्यक्ति के जीवन में भी सुख और दुख आते रहते हैं। लाइफ उतनी आसान नहीं है, जीवन उतना आसान नहीं है। इसमें लगातार अड़चनों का आना, लगातार बाधाओं का आना और ये सिलसिला जो है वो लगातार जारी रहता है। तो बुरे दौर में, ये पता नहीं कितना लंबा वो चल सकता है आपके जीवन में, उस लंबे दौर में या बुरे दौर में अपने आप को किस तरह से मजबूत बनाकर रखना है, कैसे स्ट्रांग बनाकर रखना है, इन चीजों को लेकर बहुत ही गंभीरता से चर्चा हम लोग करने वाले हैं। सबसे पहले ये देखिए, आपके अनुसार बुरा दौर है क्या, किसको बोलते हैं, है ना। जब चीजें आपके अकॉर्डिंग ना चल रही हो, जो आप चाहते हैं ना जीवन में वैसा ना हो रहा हो, तो आप समझ लीजिएगा आपके जीवन में बुरा दौर शुरू हो चुका है, है ना। आप जो चाहते हैं वो नहीं हो रहा है। आपको इस, आपका ड्रीम है, आपको आईएएस बनना है, नहीं बन पाए तो जीवन में कुछ ना कुछ बुरा चल रहा है, है ना। कुछ चाहते हैं आप जीवन से, एक्सपेक्ट करते हैं कि मेरे जीवन में ये ये चीजें होनी चाहिए, वो नहीं हो रही हैं, है ना। कई बार फाइनेंशियल चीजों की वजह से भी लाइफ जो है वो बुरे, बहुत बुरे दौर से गुजरती है। तो कोई भी एक माध्यम हो सकता है, बट इसकी डेफिनेशन अगर आप लोग देखेंगे, जो आप लोग चाहते हैं वैसा आपके जीवन में ना हो रहा हो, तो आप समझ लीजिएगा कि आपका जो जीवन जो है वो बुरे दौर से या बैड कंडीशन से गुजर रहा है, है ना। Bad Zone एक आपकी लाइफ का चल रहा है। तो यह आना जरूरी है, बहुत बिल्कुल कॉमन सी चीज है कि जब तक आपके जीवन में दुख नहीं आता है ना, तब तक आप सुख की चीजों को महसूस नहीं कर पाते हैं, आपको वैल्यू नहीं पता चलती है सुख की, है ना। तो आना तो जरूरी है। और अगर आपके कहने पे ये ऐसा नहीं होगा, हर व्यक्ति के जीवन में ये परंपरा चलती ही रहती है, क्योंकि ये प्रकृति का नियम है। मैंने आपको बताया ना, जैसे रात और दिन है वो आते हैं ना हर बार, तो उसी तरह से यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो आपके जीवन में ये सब चलता रहता है। तो बहुत सामान्य सी बात है। तो करना क्या है, इसका आना तो लगभग तय है, ये तो आएगा, तो फिर क्या करें। बहुत सारे तरह के लोग होते हैं, डिफरेंट वेरिएशन होती है ना, पर्सनैलिटी जो आपकी होती है वो बहुत अलग तरीके की होती है। कुछ लोग इसमें हार मान जाते हैं, बहुत सिंपल सी चीज है, जो भी चीज कर रहे हो, मान लीजिए आपके जीवन में आपको आईएएस बनना है, बुरा दौर आ रहा है, आप फेल हो रहे हैं, आपका एग्जाम क्लियर नहीं हो रहा है, तो कुछ लोग ऐसे हैं कि वो छोड़ देंगे उस दिन को कि नहीं मुझसे नहीं हो पा रहा है, और वापस चले जाते हैं, या जो भी वो चाहते हैं जीवन से अपना उस चीज से, उस सपने को छोड़ देते हैं, है ना। या फिर कुछ लोग ऐसे भी हैं फाइनेंशियली, जैसे हम लोगों ने बात की, कई बार वित्तीय स्थिति बहुत बुरी होती है तो वो उस सिचुएशन में हार जाते हैं और कोई ना कोई ऐसा गलत कदम उठा लेते हैं, जैसे खुद को समाप्त कर लेना, है ना, आत्महत्या कर लेना, सुसाइड कर लेना, ये सब चीजें भी कॉमन तरीके से देखी जाती हैं समाज में, है ना। आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं जो इस वजह से हार मान जाते हैं और अपने जीवन से भी वो लोग कहीं ना कहीं पर उससे चले जाते हैं, छोड़ देते हैं अपना जीवन।
दूसरी पर्सनैलिटी किस तरीके की है? वो व्यक्ति जो यह समझता, ये तो बहुत आसान सी चीज है, इसके लिए आपको क्या करना है? अगर आप कायर टाइप के व्यक्ति हैं तो आपके लिए तो बहुत आसान है ये, आप कहोगे ठीक है हार मान लो, बहुत इसमें बहुत बड़ी, बहुत बड़ा साइंस नहीं है कि आपको इसको सीखना होगा। बट दूसरे तरह का व्यक्ति है जो हर कंडीशन में बना रहता है, ठीक है, टिके रहना। कई बार ना समय लगता है चीजों को, कई बार, और आपको देखो ये चीज पता है जीवन में कोई भी चीज एक जैसी हमेशा नहीं रहेगी। समय है, समय की ना एक खासियत होती है, एक तो समय आपको पता है दोबारा से मिलता नहीं है, है ना, समय बीत जाए जीवन में सब कुछ वापस आ सकता है, आपका बीता हुआ समय वापस नहीं आएगा, है ना, जो आपने वेस्ट कर दिया वो समय वापस नहीं आएगा। दूसरा, समय की एक खूबसूरती और है, वो क्या है, यह बीत जाता है, हमेशा एक जैसा नहीं रहता। आप उसी तरह से जीवन में जो बुरा दौर है ना, वो आपको पता है कि आज ना कल कभी ना कभी इसको खत्म होना ही होगा। इसका ऐसा नहीं है कि हमेशा के लिए आपके जीवन में ये बुरा दौर बना रहेगा, ये कभी ना कभी इसको जाएगा। तो आपको ये चीज पता है कि ये टल जाएगा, बस मुझे इस समय में टिके रहना है, मुझे अपना हौसला बनाकर रखना है, मुझे अपने कॉन्फिडेंस को डाउन नहीं जाने देना है, और मुझे इसको एक चुनौती की तरह लेना है कि नहीं मुझे फेस करना है क्योंकि मेरे पे आया है। आपको भी पता है ना, मुश्किलें उन्हीं लोगों पर आती हैं जो लोग उसमें उसका सामना कर सकते हैं, जनरल चीज। तो आपको कैसे इस चीज को करने के लिए क्या करना हो टिके रहने के लिए, तो आपको ये सोचना है, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि आपको पता है कि यह समय है, आज ना कल ये अच्छा हो जाएगा और आप खुद ही अच्छा बनाएंगे। अगर आप बुरा समय लेकर खुद आए हैं ना, तो इसको ठीक भी आप खुद करेंगे। जैसे मान लीजिए आपका एग्जाम नहीं हो रहा है, तो नेक्स्ट बार आप लोग जो आपका जो भी अटेम्प्ट हो, कोई भी छोटा मोटा एग्जाम हो या बड़ा आईएएस का एग्जाम है, तो ऐसी सिचुएशन में अगर कभी आप फेल हो गए हैं, अगली बार आपको और एफर्ट करने की जरूरत है ताकि आपको सफलता मिल जाए। और वित्तीय कंडीशन अगर आप लोगों ने खुद से खराब की है, कुछ ज्यादा खर्चे किए हैं, ज्यादा रिस्क लेकर आप लोगों ने चीजें की हैं, कई बार स्टॉक मार्केट में लोग फेल हो जाते हैं, है ना, तो ऐसी सिचुएशन आप लोग खुद लाए हैं ना, तो अगली बार आप सही भी आपको खुद ही कर सकते हो आप, है ना। तो जीवन में बस कुछ नहीं होता है, मेरा मानना यह है कि बुरे से बुरा दौर भी आए ना, तो अपने आप को, अपनी जो जो स्थिरता है, जो स्टेबिलिटी है, उसको भटकने नहीं देना है, अपने आप को स्थिर रखना है हर कंडीशन में। ये बहुत छोटी चीज नहीं है, बहुत बड़ी चीज है, क्योंकि इंसान का व्यवहार ऐसा होता है कि जब अच्छा चल रहा होता है ना, तो वो स्थिर रह पाता है, उसको लगता है कोई दिक्कत नहीं है। बुरा दौर आने के बाद वो अनस्टेबल हो जाता है, अस्थिर हो जाता है, उसको समझ नहीं आता है मैं क्या करूं, उसको गुस्सा ज्यादा आने लगता है, वो इरिटेटेड होने लगता है, वो अपने आसपास के लोगों से लड़ना लगता है, वो अपने जीवन में ऐसा उसको फील होने लगता है कि बहुत ज्यादा तनाव से गुजर रहा होता है, है ना। तो ऐसी कंडीशन में आपको कुछ नहीं करना है। जैसे सुख में अपने आप को स्थिर बना के रखा था ना, वैसे ही दुख के दौर में या बुरे जोन में अपने आप को थोड़े समय के लिए स्थिर बना के रखिए।
स्थिर रहना बहुत आसान चीज नहीं है। जीवन में स्थिरता को लाना एक बहुत ही बड़ी साधना चाहिए इसके लिए, है ना। बट मैं आपको कहता हूँ जीवन में जब छोटी-छोटी चुनौतियां आती हैं ना, तो अपने आप को अगर उसके लिए प्रिपेयर कर लोगे कि नहीं नहीं ये चीज टल जाएगी, मुझे थोड़ा समय इसको फेस करना है, है ना, उसका भी मजा लीजिए ना। बुरे दौर का या चुनौती पूर्ण जो माहौल है उसका भी तो मजा ले सकते हैं आप लोग। सिर्फ आपको ऐसी आदत क्यों है कि अच्छा समय है उसको ही जीना है। अगर संघर्ष का दौर चल रहा है, स्ट्रगल पीरियड चल रहा है, उसको भी तो एंजॉय करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? आप ही को करना है वो। और स्ट्रगल से जब संघर्ष आप अपने जीवन में करते हो ना, उससे जो जीत मिलती है उसका मजा कुछ और होता है। क्योंकि बिना स्ट्रगल के जीवन में कई बार आपको कुछ चीजें ना बिना स्ट्रगल किए मिल जाती हैं। अपनी अपनी किस्मत है हर इंसान की, है ना। तो बिना स्ट्रगल के कई बार बहुत कुछ मिल जाता है, उसको उसकी वैल्यू नहीं पता चलती है, है ना। लेकिन जो लगातार स्ट्रगल करते हैं जीवन में, लगातार बुरे दौर को फेस करते हैं, चुनौतियों का सामना करते हैं, जब लास्ट में उनको सफलता मिलती है, लास्ट में उनको लगता है, क्योंकि देखो ये तो जाएगा, ये तो फिक्स है, ये हमेशा सेम नहीं बना रहेगा, इसको टलना पड़ेगा। और उन लोगों के जीवन से ये जल्दी जाता है। बुरे दौर की भी एक खासियत है क्या कि वो उन लोगों के जीवन से जल्दी जाता है जो इसको बहुत अच्छे से फेस कर सकते हैं, है ना। उनको लगता है क्योंकि इसको मैं गिरा नहीं पाऊंगा, है ना। तो आपको हमेशा याद रखना है, कितने भी तूफान आंधियां या बुरे दौर आपके जीवन में आए, है ना, तूफान आंधी से मेरा मतलब क्या है कि आपके जीवन को जो हिला दें, है ना, आपके समय को जो हिला दें, आपकी स्टेबिलिटी को जो हिला दें, ऐसे दौर को आपको बहुत अच्छे से फेस करना चाहिए और आप खुद ही कर सकते हैं। इसके लिए आपको किसी और, कई बार जीवन में ऐसा भी होता है ना कि उस दौर में आपको सपोर्ट नहीं मिलता है। <coughs> जैसे कहते हैं ना हम लोग कि सुख के दौरान जब आपका समय अच्छा होता है तो सब साथी होते हैं, है ना, दुख में आपके साथ कोई नहीं खड़ा होता है। तो ये भी एक सबसे बड़ी इश्यूज हो जाता है जीवन में कि जब ये दौर चल रहा होता है ना, तब हमारे पास कोई नहीं होता है, तब कोई फ्रेंड भी हमारे साथ नहीं होता है, कोई ऐसा रिलेशन भी नहीं रहता है, क्योंकि आपका बुरा दौर है ना, क्यों रहेंगे वो साथ? उनको पता है इसका बुरा दौर है, मुझे दूर रहना है इससे, इसका सुख है तब मुझे इसके साथ फायदा हो सकता है, बट इसके बुरे दौर में हो सकता है ये मुझसे हेल्प मांगे या मुझे इसकी आवश्यकताओं को पूरा करना पड़े, तो भगता है इंसान, है ना। तो इस कंडीशन में आप अकेले होते हो, बट अकेले जो फेस कर लेता है इस दौर को, उसको फिर आके जीवन में बुरा दौर गिरा नहीं पाता है। तो मुझे लगता है इस टॉपिक को लेकर बहुत अच्छे से अंडरस्टैंडिंग आप लोगों की बनी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें, अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे तरीके से करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।